एक बारदात हुई थी उम्री गाउ में यहां दुरगा फोटो स्टूडियो चलाते हैं महिंदर जी तो उनकी दुकान पर दिन में कुछ व्यक्ति गुशे तीन व्यक्ति अंदर गुशे थे उनमें से कुछ डंडो लाथियों से लैस थे और एक के हाथ में वेपन था पिस्ट गए थे तो इसमें सदर थाना थानेसर में मुकदमा दर्जवा था 307 का आमजएक्ट में तो और इसमें दो दिन पहले CIA टू इंस्पेक्टर प्रतीक की नित्यत्यव में इस केस में सक्सेस हासिल करते हुए नौ लोगों को हमने गिरफतार किया है जिन में से तीन जो दुका अलावा छे अन्य लोग जो बाहर उनकी रेकी कर रहे थे और साथ में आये थे उनके साथ शामिल थे इस वारदात में इन सभी के सभी नौ लोगों को हमारी CIA 2 की टीम ने गिरफतार किया है इनके पोजेशन से हमें तीन कट्टे देसी कट्टे हैं 315 बोर का 312 बोर का से में इसमरी के पास ही है तो विक्की सोडजी इसमें अब तक फरार है वो इस पूरे वारदात का मास्टरमाइंड था और विक्की हमारे एक पुराने मुकदमे में भी बॉंटेड है तो उसकी तलाश जा रही है और जल्दी उसको भी गिरफदार किया जाएगा जल्दी गिरफट में लिया जाएगा यह अभी तक तप्दीश में जो बात सामने आई है व तो यह है कि पिछले साल अक्टूबर में 2021 में विक्की का एक एक्सिडेंट हुआ था उम्री गाउं में ही तो उनमें कुछ दुकानदारों ने मुद्धई का साथ दिया उनके खिलाफ गवाही भी दी तो विक्की सोड़ी इस चीज़ की रंजिश रखते हुए उसने इन ल उसने एक दुकान पर पहले भी हमला किया था उक्टूबर के महीने में भी उसमें भी हमारा पॉंटिड है उसमें तीन लोग अरेस्ट कर लिये गए थे और आपकी जानकारी के लिए यह जो नौ लोग इस वार्डात में हमने अरेस्ट किये हैं उन नो लोगों में से पांच पांच लोग ऐसे हैं जो उस वारदात अक्टूबर में जो हुई थी 307 का ही वो मुकदमा था उसमें भी ये शामिल है तो उनको इस उस अक्टूबर वाले 307 के मुकदमे भी इन पांच लोग गिरफतार किया जाएगा और विक्की सोडी की जल्द से जल्द हम इसमें गिरफत हैं जाबाज और फजाबाज जिस पर पांच मुकदमे पहले दर्ज हैं संदीप और सोनु दो मुकदमे गौरफ तीन मुकदमे यश्पाल दो मुकदमे अबिशेक दो राहुल छे मुकदमे इसके चोरी के मुकदमे दर्ज हैं रोहित इसके पूर में एक मुकदमा और विज इनके खिलाफ इस्टिशीट खुलवाई जाएगी और भी सक्त से सक्त कारवाई इनके खिलाफ की जाएगी और इसमें जो आरोपिया भी बाकी हैं उनको जल्द गिरफतार किये जाएगा